हम जानेंगे, हम हक से जानेंगे। RTI जब से लागू हुआ है, RTI का नारा है।
नमस्कार, Janne Ka Haq में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Santosh Chaudhery. Janne Ka Haq देश का इकलौता ऐसा कार्यक्रम जो सूचना के अधिकार कानून से जुड़ा है। हम अपने इस कार्यक्रम में हक की बात करते हैं, अधिकारों की बात करते हैं, साथ ही पारदर्शिता की बात करते हैं। तो अगर सूचना के अधिकार कानून से जुड़ी कोई दिक्कत आ रही है या फिर आपको RTI लगाने में कोई समस्या आ रही है तो आप हमें फोन कर सकते हैं। हमारा फोन नंबर है दो तीन तीन आठ छः नौ चार सात। अगर आप दिल्ली के बाहर से फोन कर रहे हैं तो दिल्ली का एसटीडी कोड शून्य एक एक लगाना ना भूलें। नशा मुक्त भारत सपना या हकीकत। नशा आज हमारे सामने एक सबसे बड़ी सामाजिक समस्या बन रहा है। जो कल देश के होने वाले कर्णधार हैं, आज वही सबसे ज़्यादा नशे का शिकार है। जिनको देश की उन्नति में अपनी ऊर्जा लगानी थी, वो आज शारीरिक और मानसिक ऊर्जा मादक पदार्थों के सेवन में लगा रहे हैं। कुछ आंकड़ों पर नजर डालें तो देश की कुल जनसंख्या में से तीस प्रतिशत, लगभग तीस प्रतिशत आबादी नशे का शिकार है। देश का सत्तर प्रतिशत युवा नशे के गिरफ्त में है। देश की आधी से ज़्यादा आबादी भले ही गांव में रहती हो, पर साठ प्रतिशत ग्रामीण जो नशे के शिकार है। भारत में प्रत्येक वर्ष नौ लाख लोग तंबाकू के सेवन से मरते हैं। नशा एक चिंता का विषय है और हम सब मिलकर उसका सामना कर सकते हैं और नशे को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ आज तीन खास मेहमान हैं। दिल्ली स्टूडियो में अंजलि भारद्वाज जी हैं, RTI कार्यकर्ता हैं और सतर्क नागरिक संगठन से जुड़ी हैं, काफ़ी जनहित के मुद्दों पर काम करती रही। हमारे जो दूसरे मेहमान हैं वो डॉक्टर डी एन रॉय हैं, भूतपूर्व महासचिव और उपाध्यक्ष हैं इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के। और लखनऊ दूरदर्शन से हमारे साथ जुड़ेंगे हाफिज उस्मान जी हैं, जो सूचना आयुक्त हैं उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग। तीनों मेहमानों का आप सभी का स्वागत है। पर सबसे पहले देखते हैं अपनी स्टोरी। एक RTI आवेदक ने गृह मंत्रालय में RTI डालकर जानना चाहा कि देश के वो कौन से ऐसे बड़े राज्य हैं जहां पर सबसे ज्यादा शराब की खपत होती है। तो RTI का जो जवाब आया वो काफी चौंकाने वाला था। उन्नीस राज्यों का जो आंकड़ा आया सामने आया, जो लिस्ट आई, उसमें पंजाब सबसे पहले स्थान पर है जो शराब की खपत के मामले में सबसे आगे, और जो दिल्ली है वो ग्यारहवें स्थान पर है, उत्तर प्रदेश तीसरे स्थान पर। ऐसे ही उन्नीस राज्यों का आंकड़ा सामने आया है। तो RTI से और क्या कुछ निकलकर सामने आया, सबसे पहले ये रिपोर्ट दे, देख लेते हैं हमारे संवाददाता विनोद चौधरी की खास रिपोर्ट।
खुशी छोटी हो या बड़ी, बस बहाना चाहिए पार्टी करने का। चलो पार्टी करते हैं और जाम छलकाते हैं, गिलास को टकराकर चीयर्स करते हैं। आखिर क्या खूबी है इस शराब में? आज देश का युवा नशे की लत में फंसता जा रहा है। किसी को शौक है तो कोई इसका आदी बन चुका है। आया नगर दिल्ली के रहने वाले वेदपाल ने सूचना के अधिकार कानून से जो आंकड़े जुटाए हैं वो चौंकाने वाले हैं। देश के उनतीस फीसद आबादी नशे की गिरफ्त में है और इसके लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार शराब है।
इसके बाद अफीम और गांजा भांग का नंबर आता है। वेदपाल ने गृह मंत्रालय में RTI लगाकर जब ये जानना चाहा कि कौन-कौन से राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जहां शराब की सबसे ज्यादा खपत है। इसके जवाब में मंत्रालय ने 19 राज्यों की सूची जारी की, जिसमें पंजाब पहले नंबर पर है। इसके बाद आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, गोवा, उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़, झारखंड, बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम और असम है। मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों में देश की 21.4 प्रतिशत शराब, 3 प्रतिशत गांजा भांग, 0.7 प्रतिशत अफीम, 0.1 प्रतिशत इंजेक्शन और 3.6 प्रतिशत आबादी दूसरे तरह के नशे की चपेट में है। इसमें दिल्ली ग्यारहवें नंबर पर है। RTI के सिपाही वेदपाल ने मंत्रालय को इस भयावह आंकड़ों के बारे में पत्र लिखकर जागरूकता कार्यक्रम और नशा मुक्ति कार्यक्रमों की संख्या और रफ्तार बढ़ाने का अनुरोध किया है। उनका मानना है कि सरकार को शराब की बिक्री से प्राप्त पूरे राजस्व का इस्तेमाल शराब से होने वाले नुकसान के प्रति जागरूक करने, नशा मुक्ति केंद्र चलाने और लोगों को पुनर्वास पर खर्च करना चाहिए। इसके साथ-साथ शराब कंपनियों पर कार्रवाई भी करनी चाहिए, जो शराब के ब्रांड नाम से ही सोडा और मिनरल वाटर बनाती हैं।
तीस तीस हज़ार करोड़ की रेवेन्यू सरकार शराब से कमाती है अब, और उसका उसको एनालिसिस करने के बाद सालाना में बताती है कि हमने शराब से इतना पैसा कमाया। तो सरकारों को जो सरकारों को जो पैसा अगर मिलता है शराब से, इस नशे से, तो उस पैसे को सरकार को अवेयरनेस में इस्तेमाल करना चाहिए। उस पैसे की परसेंटेज तय की जाए, इसका पच्चीस परसेंट का पैसा या उसका हिस्सा अवेयरनेस प्रोग्राम्स में इस्तेमाल होगा, रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम्स में इस्तेमाल होगा, नशा मुक्ति केंद्रों में इस्तेमाल होगा, या लोगों को इस रास्ते से हटाने के लिए इस्तेमाल होगा। उस पैसे का इस्तेमाल सिर्फ वही होना चाहिए।
शराब पीकर गाड़ी चलाने और नशे की हालत में एक्सीडेंट का मामला दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। कई बार जहरीली शराब पीने की वजह से मौत के मामले सामने आए हैं। हाल ही में दिल्ली सरकार के एक मंत्री ने शराब पीने की उम्र 25 साल से कम करने की दलील देकर फंस गए। हालाँकि दिल्ली सरकार ने मंत्री के दलील को नकार दिया है, लेकिन दिल्ली सरकार ने आबकारी नीति में भी कोई बदलाव नहीं किया है। विश्व में सबसे ज़्यादा युवा अभी भारत में हैं और यही युवा भारत की शक्ति हैं। लेकिन सूचना के अधिकार कानून से जो आंकड़े सामने आए हैं वो भयावह हैं। लगभग उनतीस फीसद आबादी नशे के गिरफ्त में है। देश में जिस तरीके से मॉल और पब की संस्कृति बढ़ रही है, उस तरफ युवाओं की रुझान बढ़ी है, लेकिन सरकार के जो कदम हैं वो बहुत नाकाफ़ी हैं। इस तरफ कदम बढ़ाने होंगे और बहुत सारे कार्यक्रम चलाने होंगे जिससे युवाओं का जो उस तरफ रुझान है वो कम हो और युवा शक्ति कायम रहे। दिल्ली से कैमरामैन विजय चंदेल के साथ विनोद कुमार चौधरी, DD News.
तो देखा अंजलि जी, आपने जो रिपोर्ट देखी, तीस प्रतिशत आबादी देश की जो वो नशे के गिरफ्त में है, एक बहुत बड़ी चुनौती है।
बहुत ज़रूरी मुद्दा है जिसके ऊपर लोगों को जानकारी होनी चाहिए है। राज्य कहाँ पर हैं, उनका वहाँ पे क्या-क्या कानून है, उन कानूनों का किस तरीके से पालन हो रहा है, लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी चाहिए होती है। और आ, मुझे खुशी है कि सूचना के अधिकार कानून के तहत इस जानकारी को लोगों ने निकाला है और उम्मीद है कि इस जानकारी को इस्तेमाल करके सरकारें और लोग ये जो बहुत बड़ी समस्या है, आपने बताया अल्कोहल की, शराब की जो नशे की जो समस्या है, इसको इसके साथ लड़ाई आगे बढ़ाई जा सकती है।
लेकिन एक सबसे बड़ा सवाल उठता है कि युवाओं का आकर्षण बहुत ज़्यादा है, क्या है बॉलीवुड का उनका असर रहता है या फिर परिवार, उसमें परिवार ज़्यादा समय नहीं दे पाते अपने बच्चों के साथ? आपको क्या लगता है कि आखिर नशे के प्रति इतना रुझान क्यों?
देखिए, जो नशे के पदार्थ हैं उनके प्रति रुझान तो बहुत सारे कारणों से हो सकता है और उसमें जिस तरीके के आजकल एक्सपोजर है उससे भी होता है, पारिवारिक स्थितियों से भी होता है। पर ज़रूरी ये है कि जो भी इस तरीके के पदार्थ हैं, हम यदि आपने बताया कि शराब का जो सेवन है वो बहुत ज़्यादा है कई जगह पे, लेकिन ज़रूरी ये है कि इन सब चीज़ों के लिए कानून बनाए गए हैं, क्योंकि इन सब चीज़ों की रोकथाम के लिए इनको एक लिमिट में करा जाए, कौन इनका सेवन कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के लिए कानून बनाए गए हैं। चिंता की सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे देश में कानून बना दिए जाते हैं पर उनका पालन सही से नहीं किया जाता है और उसके अंदर बहुत सारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनका भी एक इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि जो एजेंसीज हैं जिनका काम है कि इम्प्लीमेंटेशन हो उन कानूनों का, वो भी कहीं पर अपना जो पूरा रोल है वो अदा नहीं कर रही हैं। और इसके कारण जो हमारे युवक हैं, आपने बताया कि युवकों की संख्या सबसे ज़्यादा है इसमें प्रतिशत, वो भी इस तरफ इस ओर रुख ले लेते हैं। इसमें कई बार हम देखते हैं कि स्कूलों के जो दायरे हैं उसमें स्पष्ट होते हैं कानूनों में कि कितने किलोमीटर की रेंज में नशीले पदार्थ नहीं बेचे जा सकते, पर हम देख रहे हैं कि बहुत जगह पे स्कूल के आसपास ये इस तरीके के पदार्थ मिल रहे हैं और उसके कारण जो युवा पीढ़ी है वो उनको सेवन भी करने में उनके लिए आसानी होती है, वो उसकी ओर आकर्षित होते हैं।
मिल रहा है, आसानी हो।
तो ये जो कानून है इनका अनुपालन हो, ये सही से ये हो और परिवार भी अपना रोल प्ले करे।
डॉक्टर साहब, अंजलि जी ने स्कूल की बात की, मैं एक आंकड़ा बताता हूँ कि नवीं तक के जो बच्चे होते हैं, नवीं क्लास तक, वो मतलब थर्टी परसेंट यानी कि तीस प्रतिशत वो नशे के शिकार हो चुके होते हैं। और सबसे बड़ी चिंता का विषय है कि दस लाख युवाओं तक हीरोइन जैसी खतरनाक जो है मादक पदार्थ वो पहुंच चुकी है।
<clears throat> संतोष जी, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन उठाया है। <clears throat> मैं एक चीज़ तो ये कहूँगा कि नशा, जो आपने कहा कि नशे की लत क्यों पड़ी, नशा इंसान क्यों लेता है, तो ये कुछ प्रकार की भ्रम है। एक इंसान ही समझता है कि मैं अगर कोई नशा ले लूँगा तो जो मेरी चिंताएं वो दूर हो जाएंगी, वो गलत है। कुछ लोग नशा इसलिए करते हैं कि अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए, कुछ लोग अपनी समस्याओं से दूर भागने के लिए करते हैं, कुछ लोग अपने आप को और स्मार्ट दिखाने के लिए करते हैं, और कुछ रिबेल, मेरी हिम्मत नहीं मैं उससे लड़ सकूं तो दो पैग लगा के चले जाते हैं। ये आधुनिक युग है, ये युग हमारा जो इस वक्त संसार में हम रह रहे हैं वो एक इलेक्ट्रॉनिक युग आ गया है। हर चीज़ हमारे पास वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है, हर चीज़ को हम बारे में जानते हैं, हर इंसान एक दूसरे को देखता है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि सबसे ज़्यादा जो लत आदत इंसान को पड़ती है या ख़ासतौर से बच्चों को पड़ती है, उसमें सबसे पहले परिवार जिम्मेदार है। जब वो एक बच्चा अपने माँ और बाप को दोनों को देखता है, अपने माँ को देख, अपने बाप को देखता है, उसके साथ अब उसके चाचा चा, चाचा को देखता है या भाइयों को देखता है, वो पी रहे हैं घर में, तो वो भी सोचता है कि मैं क्यों ना इसको आजमाऊं। दूसरा, वो समाज में अपने पड़ोस से देखता है कि कोई अगर आदमी शराब पीते हैं, रात के टाइम बैठ के जश्न करते हैं, तो कहते हैं यार ये क्या है, एक शादी हो रही है, आप देख लीजिए दिल्ली के अंदर शादियों का रिवाज तो ऐसा हो गया जब तक कि आज लोग बाग दारू पी के टुन ना हो जाए तो बारात लेके चलते नहीं है। तो जो बच्चे ग्रोन अप बच्चे हैं वो देखते हैं कि ये आखिर क्या चीज़ है, तो उनको हमेशा एक एक्सपेरिमेंट करने की इच्छा लगी रहती है और वो इच्छा उनको उस उस दौर पे ले जाती है जहां से उनका लौटना मुश्किल हो जाता है।
क्या चीज़ चल रही है?
रहा सवाल, अंजलि जी ने बहुत अच्छी बातें बताई हैं। कानून है, कानून इसलिए बनाए जाते हैं कि हम उनको तोड़ें, लेकिन अगर उसके ऊपर सख्ती नहीं ली जाएगी तो मैं नहीं सोचता कोई कोई भी कानून इस देश के अंदर सक्सेसफुल होगा।
बिल्कुल सही कहा आपने डॉक्टर साहब, आपने कानून की बात की है, आबकारी विभाग काफ़ी जिम्मेदारी होती है। तो सबसे पहले हम चलते हैं लखनऊ दूरदर्शन, वहाँ पर हाफिज उस्मान जी हैं, सूचना आयुक्त उत्तर प्रदेश। हाफिज जी, आपके पास आबकारी विभाग से जुड़ी कई RTI आती होंगी, आप अपील आपके पास पहुंचती होंगी, क्या सवाल रहते हैं लोगों के? लोग क्या जानना चाहते हैं शराब की दुकान के बारे में या शराब के बारे में या नशा के पूरे प्रक्रिया के बारे में?
बहुत सारी RTI हम लोगों के पास आती रहती हैं जो सामाजिक मामलों से जुड़ी रहती हैं। तो बहुत सी दुकानें ऐसी हैं जो मंदिरों के पास हैं या मस्जिदों के पास हैं और उनमें शराब बेची जाती है या सिगरेट बेची जाती है। तो RTI में पूछा जाता है कि क्या कानून के तहत मस्जिद के पास या मंदिर के पास शराब बेची जा सकती है या सिगरेट या नशे की चीज़ें बेची जाती है, और इन पर अगर बेची जा रही है तो उस पर गवर्नमेंट क्या कर रही है, ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए, कानून क्या इसकी इजाज़त देता है या नहीं। इस तरीके से RTI आती है। मुझे खुशी की बात यह है कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कल ही एक कानून पास किया है जिसमें कहा है पब्लिक प्लेस के ऊपर कोई सिगरेट नहीं बेची जाएगी। अगर कोई सिगरेट बेचता हुआ मिला जाए मिलेगा तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, एक हज़ार रुपये का जुर्माना भी लगाया जाएगा। RTI के संबंध में मैंने भी आबकारी विभाग से अनुरोध किया है और डीएम को आदेश दिया है कि इस संबंध में अगर कोई नशे से मुक्त जो है RTI आपके पास आती हैं तो उसे तीस दिन के अंदर नहीं, पंद्रह दिन के अंदर उसकी सूचना उन्हें उपलब्ध करा दी जाए। चूँकि ये मामला जनहित से जुड़ा हुआ है और आम जो पब्लिक है और नौजवान हैं उनके लाइफ से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसमें सूचना में वो पाबंदी नहीं करनी चाहिए जो तीस दिन के अंदर अनिवार्य है। इसलिए बहुत सी एप्लीकेशंस आती हैं, कम से कम पचास एप्लीकेशन ऐसी हैं जो डिफरेंट ज़िलों से आई है आबकारी विभाग से संबंध में कि आबकारी विभाग बिल्कुल आंखें मूंदे रहता है, शराब के नशे में लोग धुत रहते हैं, होक्का चलता है और शराब भी आम तौर पर चलती है, लोग पीते हैं शादियों में, मस्जिदों के पास शराब की दुकान है, मंदिरों के पास शराब की दुकान है, उसके ऊपर आबकारी विभाग कार्रवाई नहीं करता है। तो मुझसे कहा गया है कि इस संबंध में कानून में क्या कोई ऐसा प्रोविज़न है कि इनके ऊपर जो है कार्रवाई की जा सके। तो मैंने इंक्वायरी का आदेश दिया है। कमिश्नर मुरादाबाद को भी इस संबंध में RTI के ज़रिए से अट्ठारह दो के तहत इंक्वायरी का आदेश दिया है कि आप इंक्वायरी करते हुए संबंधित अभिलेखों के साथ जहाँ जहाँ ऐसी RTI लगाई गई हैं जो शराब से संबंधित है या नशे से मुताल्लिक हैं या सिगरेट से मुताल्लिक हैं या नौजवान नशाखोरी करते हुए पकड़े गए हैं और उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, नहीं हो रही है, तो कैस कितने ऐसे वाक़यात हैं उन पर कार्रवाई करते हुए, इंक्वायरी करते हुए आयोग को आप बताएं।
हाफिज उस्मान जी, एक मुद्दा, एक सवाल कई बार आता रहता है, नेशनल हाईवे की जब बात होती है, राष्ट्रीय राजमार्ग की बात होती है, तो उत्तर प्रदेश में अक्सर यह है कि राष्ट्रीय राजमार्ग के किनारे किनारे सैकड़ों हजारों शराब की दुकानें, जबकि कानून में साफ लिखा है कि जो राष्ट्रीय राजमार्ग है उसके 100 मीटर की दूरी पर कोई भी शराब की
जी।
दुकान होनी
दुकान या बियर बार होना चाहिए, लेकिन कानून का खुला उल्लंघन होता है।
देखिए, जो सूचना आयोग है या सूचना का अधिकार है वह सरकार के कामों की निगरानी के ऊपर बनाया गया है। अगर किसी को ऐसा लगता है कि कोई कानून के ख़िलाफ़ कोई काम हो रहा है तो उस पर RTI के ज़रिए से वो पूछ सकता है और हम उस पर कार्रवाई के आदेश देंगे। अगर कोई कार्रवाई नहीं करता है तो आयोग को पावर है, उसके ऊपर पच्चीस हज़ार रुपये का दंड लगाएगा, विभागीय कार्रवाई करेगा, इंक्वायरी करेगा और अट्ठारह तीन के तहत संपूर्ण वो पावर जो कोर्ट को हासिल है वो आयोग को है। इसलिए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा RTI का इस्तेमाल करना चाहिए और जहां ऐसी दुकानें हैं वो ऐसी दुकानें तुरंत जो है गवर्नमेंट को हटा लेनी चाहिए ताकि हमारा जो समाज है, हमारा जो मुल्क है वो नशे से मुक्त जो है समाज बने और नौजवानों को इसकी आदत ना पड़े।
बिल्कुल, नशे मुक्त, नशे से रहित समाज बने। अंजलि जी, आबकारी विभाग में नियम के क्या बदलाव की ज़रूरत है? क्योंकि आबकारी में आप आज भी आप RTI डालकर ये नहीं जान सकते कि आप शराब में कौन कौन से तत्व मिलाए गए हैं। RTI डालकर आप ये नहीं जान सकते हैं कि एक्सपायरी डेट शराब की बोतल में क्यों नहीं होती है। तो बदलाव की ज़रूरत है, लोगों को पारदर्शिता चाहिए, लोगों को जानने का हक है।
देखिए, ये बहुत ज़रूरी है कि जो भी मैंडेटरी इंफॉर्मेशन प्रोविज़न है वो तो हर एक विभाग करे, और सूचना के अधिकार कानून में बहुत स्पष्ट है कि जो भी सूचना लोगों तक किसी भी कानून में पहुंचनी है, चाहे वो प्राइवेट ही कंपनी की सूचना क्यों ना हो, वो पहुंच सकती है लोगों तक। तो इसमें अगर कोई प्राइवेट कंपनी भी बना रही है शराब और उसको भी उनको उसके ऊपर एक्सपायरी डेट और वो सब लिखनी होती है, वो तो अलग अलग रेगुलेशंस में भी होता है, तो उनकी जिम्मेवारी है कि वो लिखें। अभी जो हमने पूरी बात सुनी कि किस तरीके की सूचनाएं लोग मांग रहे हैं सूचना के अधिकार का इस्तेमाल करके इस पूरे मुद्दे पे, तो इसमें तो बहुत बहुत सी चीज़ें मुझे लगता है ऐसी हैं जो कि खुद ब खुद सरकार को लोगों को धारा चार के तहत सूचना के अधिकार के देनी चाहिए, उपलब्ध करानी चाहिए। जैसे कि जो भी कानून है जो कि नशे से संबंधित हैं, क्या लाइसेंस की रिक्वायरमेंट्स हैं, कहाँ कहाँ पर दुकान हो सकती है, कहाँ पर नहीं हो सकती है, इस प्रकार की सूचना जो है सरकार को धारा चार से संबंध के तहत ही लोगों तक पहुँचा देनी चाहिए। लोगों को सूचना मांगने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए और जब लोगों के पास जानकारी होगी तभी वो इस तरीके की जो सामाजिक जो आ, जो बुराइयां हैं उनके साथ लड़ाई सही से कर पाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल,
दूसरी बात यह है कि हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि जब किसी के पास जानकारी हो कि गलत काम हो रहा है, जहाँ पर आ, ये नशीले पदार्थ बिकने नहीं चाहिए वहाँ पर बेचे जा रहे हैं, आ, इसका गलत तरीके से युवाओं को सेवन कराया जा रहा है, इस तरीके की जब जानकारी हो तो एक बहुत ही सशक्त ढांचा होना पड़ेगा सरकारों का कि जब शिकायत आए तो पहली बात तो शिकायतकर्ता जो है उनकी सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी ली जाए।
पूरी जिम्मेदारी हो।
क्योंकि बहुत बार हम ये देखते हैं कि यदि कोई महिला या कोई भी जाकर ऐसी सी चीज़ों के बारे में शिकायत करते हैं कि क्योंकि एक बड़ा माफिया भी कई बार ऑपरेट करता है। और तीसरी बात मुझे लगता है जो बहुत ज़रूरी है कि यदि कोई जाके हिम्मत जुटाकर ऐसी सी चीज़ों के बारे में जानकारी पहुंचाते हैं सही विभाग में और शिकायत करते हैं, वहाँ उन वहाँ पर तुरंत एक्शन होना चाहिए।
तो विभाग की भी जिम्मेदारी बनती है कि तुरंत वो।
तो विभाग की जिम्मेदारी बनती है, पुलिस की जिम्मेदारी बनती है, जो हमारे लॉ एंड ऑर्डर की जो रखवाले हैं उनकी जिम्मेवारी बनती है कि तुरंत उस कंप्लेंट के ऊपर कार्रवाई हो। उस
अभी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर जिम्मेदारी किसकी, समाज की, प्रशासन की, सरकार की।
मैं तो सीधी सीधी बात करने वाला आदमी हूँ कि जिस जगह पे सत्य है वहाँ खुदा है, जिस जगह पे अहिंसा है वहाँ ईश्वर है।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। डॉक्टर साहब, जिम्मेदारी किसकी, समाज की, प्रशासन की या मीडिया की भी अपनी एक जिम्मेदारी होनी चाहिए? मीडिया भी एक आंदोलन चलाए नशा मुक्त भारत के।
देखिए, उस हिसाब से मैं कहूँगा कि मीडिया की जिम्मेदारी तो बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि आदमी जो रोज़ चीज़ को देखता रहता है उसको जल्दी ही ग्रहण कर लेता है। मीडिया के लिए तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि कम से कम हर मीडिया की जितनी भी चैनल्स हैं उन लोगों को कम से कम हर रोज़ पाँच मिनट का टाइम सिर्फ नशे के ऊपर कि हमारे को नशा किस तरफ लेके जा रहा है और इसके क्या नुकसान है और हम क्या, हमारा परिवार किस प्रकार से तबाह होने वाला है। अगर ये जागरूकता हमारी तरफ से अपने मैं, मीडिया की तरफ से आएगी तो मैं समझता हूँ जनता उसको बहुत जल्दी स्वीकार करेगी। रहा सवाल, अभी आपने थोड़ी देर पहले एक चीज़ पूछी थी कि किसी के ऊपर यह नहीं लिखा कि इसकी एक्सपायरी कहाँ है क्या नहीं है, वो एक बहुत बड़ी गलत बात है। उसकी डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए, उसकी कंटेंट्स होना चाहिए कि इसकी परसेंटेज अल्कोहल कितनी है। अब कई बार किसी वक्त एब्सोल्यूट अल्कोहल के नाम से आपने अल्कोहल जाके गए, जो अनपढ़ लोग हैं, एब्सोल्यूट अल्कोहल उठा के पी ली, उसके सत्यानाश हो जाएगा। तो उसमें एक, एक सिस्टम बना के दिया गया कि इस ड्रिंक्स के अंदर, इस ब्रांड के अंदर हम पंद्रह परसेंट अल्कोहल दे रहे हैं, बीस परसेंट अल्कोहल दे रहे हैं, चार परसेंट अल्कोहल दे रहे हैं। वो ये उनकी जिम्मेदारी होती है, उसको देना बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं दे रहे तो गलत है।
गलत है,
सेकंड चीज, हर कंज्यूमर का ये राइट है कि वो जाने कि इस गिलास के अंदर मैं बाजार से खरीद के लाया हूं तो इसके कंटेंट्स क्या है, ये उसकी जिम्मेदारी है। अगर वो नहीं देता, जो कंपनी उसको मैन्युफैक्चर कर रही है वो दोषी है, और जो कम, जो लॉ या जो विभाग है उसने उसको परमिशन दी है वो दोषी है। तो ये सिस्टम हम एक दूसरे से इस प्रकार से जुड़े हुए हैं। तो मैं कहूँगा कोई आदमी कहे कि जिम्मेदारी एक पे डाले, वो भी गलत है। मुझे बड़ा शर्म आती कहते हुए, हिंदुस्तान जो कि दूध की नदियां जहां बहा, बहा करती थी और लोग कहते थे कि दूध पीने के लिए लोग बाग तरसते थे, आज की तारीख में एक दूध वाले को घर घर जाके दूध बेचना पड़ रहा है, लेकिन शराब की दुकान के ऊपर लोग बाग अच्छे पढ़े लिखे लोग लाइन लगा के खड़े हुए हैं।
बिल्कुल
आप देखिए कितनी विडंबना है हमारी।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
रहा सवाल हाईवे के ऊपर, आपका कानून बना हुआ है कि कोई भी आदमी अपनी दुकान, शराब की दुकान हाईवे के ऊपर नहीं खोल सकता, उसको कम से कम 100 मीटर दूर होना चाहिए और उसका फेस जो है हाईवे के ऊपर नहीं होना चाहिए, उसको बैक साइड में। आज अभी अभी आप यहाँ से चले चलिए, चंडीगढ़ के रास्ते में ले लीजिए, किधर भी ले लीजिए, जितनी भी दुकानें हैं सामने वहाँ पर लोग बाग बाहर मेज लगा के खड़े हुए हैं। क्या हमारी सरकार को नहीं पता, हमारी लोकल अथॉरिटीज़ को नहीं पता, या आबकारी डिपार्टमेंट को नहीं पता? ये कह देना कि नहीं उनकी जिम्मेदारी है। और रहा सवाल दूसरा, जब हम जानते हैं कि ये हमारा समाज आज की तारीख में, मैं भी इसी समाज का हूं और मुझे फक्र है, जब मैं आराम से अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझ रहा हूं, मुझे डंडे की जरूरत है। जब तक हमारे देशवासियों को डंडा नहीं मिलेगा हम नहीं सुधरने वाले।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं सुधरेगी।
इससे हमारा देश पर गर्त की तरफ जा रहा है।
सबसे बड़ा सवाल उठता है कि जिम्मेदारी किसकी होगी। आप आयुक्त हैं, उत्तर प्रदेश राज्य सूचना आयोग में बैठे हुए हैं, ठीक है, क्या पेनल्टी से मामला सुधरेगा? आबकारी से जुड़ी जितनी भी RTI आती हैं, क्या सिर्फ पेनल्टी लगाने से मामला सुधर जाएगा या फिर आयोग या फिर आपको भी कुछ आगे बढ़कर कदम उठाने होंगे?
मैं देखिए संतोष भाई, अभी मैंने दोनों की बातें सुनी है। अंजलि जी भी अभी बोल रही थी कि जो लोग शिकायत करते हैं उनकी शिकायत करने वालों को सुरक्षा मिलनी चाहिए। तो आयोग को इसका राइट है कि अगर कोई एप्लीकेशन देता है और वो RTI कार्य करता है, उसके ख़िलाफ़ अगर कोई कार्रवाई होती है या उसके ऊपर अटैक होता है तो आयोग जो है उसकी सुरक्षा दिलाएगा। एक तो ये नंबर वन। नंबर टू जो है, अभी जो है डॉक्टर साहब बोल रहे थे कि हमारे यहाँ ज़रूरत है सख्ती की, तो जो नशा मुक्त अगर आप चाहते हैं भारत हो जाए तो उसके लिए ज़रूरी है सख्ती करना। या स्कूल के सामने बिल्कुल नहीं, जो अगर खोखे लगाए हुए हैं उनके ऊपर सिगरेट है या या पान पराग है या या तंबाकू की कोई नशे की चीज़ें हैं या शराब की दुकानें, उन्हें सख्ती के साथ बंद कर देनी चाहिए। और अगर नहीं कोई करता है तो RTI लगाकर आपको जानना चाहिए कि भाई ये किस हैसियत से वहाँ लगा रहे। तो आयोग इस पर आदेश देगा, चूँकि आयोग का काम सिर्फ जो है पोस्ट ऑफिस का नहीं है कि एक आदमी से कागज़ लेकर दूसरे को दे दे और दूसरे को ले से लेकर पहले को दे दे, बल्कि उसका मकसद यह है कि लोगों के काम होने चाहिए। और मैंने पहले भी कहा था कि नियम के तहत आयोग का काम सरकार के काम काजों के ऊपर निगरानी के लिए है, तो अगर कोई नियम के तहत काम नहीं करता है तो आयोग उस पर कार्रवाई करेगा और सख्ती के साथ करेगा।
नशा मुक्त भारत का सपना कैसे साकार होगा? आयोग की जिम्मेदारी तो है, ठीक है, आयोग पेनल्टी लगा सकता है, लेकिन ये सपना साकार कैसे होगा?
साकार हाँ नहीं, ये साकार ऐसे होगा, मसली लीजिए आपने बताया है कि मस्जिद के पास में, मंदिर के पास में या हाईवे पे जो है शराब की दुकानें नहीं होनी चाहिए। पहले हम लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि हाईवे पे कितनी दुकानें ऐसी हैं जो शराब की दुकानें हैं, जगह का पता होना चाहिए, उस पर RTI मांगिए, RTI पर हम कार्रवाई का आदेश देंगे। अगर वो कार्रवाई नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, वो लगी ही नहीं सकती,
जी डॉक्टर साहब आप।
मैं ये कह रहा था कि हम लोग अभी सुनने को, देखिए आज दिल्ली के अंदर हमारे कपिल मिश्रा जी ने एक बवाल खड़ा कर दिया कि उम्र को घटा के 18 साल कर दीजिए।
तभी हो सकता है। हाँ।
ये मैं उनको थोड़ी देर के लिए एक साइड में रखता हूँ। मैं एक चीज़ अपने आप को अभी तक पढ़ा लिखा होने के बावजूद नहीं समझ पा रहा हूँ, मेरा देश हिंदुस्तान एक है। महाराष्ट्र के अंदर कुछ कानून कहता है कि इक्कीस साल तक लोग शराब पी सकते हैं, एक जगह कहता है पच्चीस साल तक कह सकते हैं, ग्यारह ग्यारह प्रदेश ऐसे हैं जहां पर कि बिल्कुल ये बैंड है। तो भाई सरकार एक पॉलिसी क्यों नहीं बना लेती? ये राज्यों को उसकी पावर क्यों दी गई है? अगर आपने पावर भी दी है तो पच्चीस साल की उम्र स्टेट फॉरवर्ड सारी सारी स्टेट्स के अंदर पच्चीस साल कीजिए, काय को उनको दोबारा डिस्कशन का एक टॉपिक देना चाहते हैं आप लोग?
पच्चीस साल
जब तक सरकार सख्त नहीं होगी, और सबसे पहली चीज मैं कहूंगा शिक्षा, जब तक हम सेंसिटाइज जनता को नहीं करेंगे, पेरेंट्स को नहीं करेंगे, खासतौर से उन लोगों को जो कि इस वक्त अनपढ़ हैं, जो इस तरफ ज़्यादा भाग रहे हैं, उनको जब तक ये नहीं बताएंगे इसके नुकसान क्या हैं, आप खुद को भी तबाह कर रहे हो और अपने परिवार को भी तबाह कर रहे हो, तब तक मैं नहीं समझता कि सिर्फ एक आदमी।
परिवार को।
हाँ, और कानून की सख्ती तो अच्छे अच्छों को सिखा देती है और सख्त होना पड़ेगा सरकार को,
अंजलि जी, लास्ट कमेंट आपका।
देखिए, अगर नशा मुक्त भारत चाहते हैं हम तो सभी को अपना अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, चाहे वो मीडिया हो, चाहे परिवार हो, सोसाइटी में सबको अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि इसके अंदर सरकार का और जो एजेंसीज़ हैं जिनका काम है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, जो पूरी व्यवस्था है उसको मेंटेन करना, उनका एक बहुत अहम रोल है इसमें।
जिम्मेदारी
क्योंकि हम Janne Ka Haq पे बात कर रहे हैं, इसमें शुरुआत होनी ही पड़ेगी यहाँ से कि जो भी इस ज़रूरी मुद्दे के अराउंड कानून है, जो सारी सूचनाएं हैं, वो लोगों तक पहुँचनी चाहिए। अभी हमने बहुत सी चीज़ें सुनी जो यूपी के आयुक्त हैं उनसे, पर अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर देश में ऐसा नहीं हो रहा है कि आयोग भी उस सख्ती से काम कर रहे हैं जिसकी ज़रूरत है। मैं आपको बताऊं कि जो हमने शोध करा अभी नेशनल लेवल पे, उसके अंदर ही निकल के आया कि जहां पर आयुक्तों को 100 में से सतानवे परसेंट जहां पर पेनल्टी लगानी चाहिए थी सूचना ना देने के लिए, वहां पे लगाई नहीं गई है।
वहाँ नहीं, नहीं लगाई गई एक,
तो ऐसे में एक सिग्नल चला जाता है कि यदि हम सूचना नहीं देंगे तो चलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
धारा चार का उल्लंघन कब से हो रहा है? दस साल होने वाले हैं अब, इस महीने हो जाएंगे देश में सूचना का
बारह अक्टूबर को।
अधिकार मिले हुए।
अधिकार आए हुए, लेकिन अभी भी क्या सही तरीके से धारा चार का पालन हो रहा है? क्या सभी दुकानों पर जो कि नशीले पदार्थ बेचते हैं, चाहे वो सरकार के द्वारा हो या फिर गैर सरकारी हो, क्या प्रॉपर बोर्ड्स लगे हुए हैं? क्या कुछ ऑडिट कर रहे हैं सूचना आयोग जिसमें सूचना पहुंच सके?
बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल अंजलि जी, आप
और फिर उसके ऊपर जो पूरा ढांचा है जिसको एक्शन लेना है वो भी नहीं ले रहा है।
ढांचा है,
तो इन सब चीज़ों को होने की ज़रूरत है, उसके बगैर तो नशा मुक्त भारत एक स्वप्न ही रह जाएगा।
बिल्कुल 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 स्वप्न रहेगा बिल्कुल। बारह अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह को RTI कानून के दस साल हो जाएगा। अभी काफ़ी कुछ करना बाकी है, प्रचार प्रसार की भी कमी है, उसको भी और तेज़ करने की ज़रूरत है। आप तीनों लोग हमारे कार्यक्रम में शिरकत की, उसके लिए शुक्रिया। तो आपको हमारा कार्यक्रम कैसा लगा हमें ज़रूर लिखिएगा। हमारा पता है कमरा नंबर दो सौ छब्बीस, दूरदर्शन भवन, कॉपरनिकस मार्ग, मंडी हाउस, नई दिल्ली एक एक शून्य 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 एक। आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं, हमारा फ़ोन नंबर है दो तीन तीन आठ छः नौ चार सात। अगर आप दिल्ली के बाहर से फ़ोन कर रहे हैं तो दिल्ली के एसटीडी कोड शून्य एक एक लगाना न भूलें। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।
हम जानेंगे, हम हक से जानेंगे। RTI जब से लागू हुआ है, RTI का नारा।